नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। आपके साथ मैं पूनम। कर्नाटक की कांग्रेस सरकार में मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने शुक्रवार 22 दिसंबर को राज्य के एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स में हिजाब पहनने पर लगा प्रतिबंध हटाने का ऐलान किया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सीएम व्यक्तिगत स्वतंत्रता और पसंद के अधिकार का हवाला देते हुए हिजाब पहनने पर लगे प्रतिबंध को वापस ले लिया। सिद्धारमैया ने कहा, महिला हिजाब पहन सकती हैं और कॉलेजों में जा सकती हैं। मैंने अधिकारियों को प्रतिबंध आदेश वापस लेने का निर्देश दिया है। पोशाक और भोजन का विकल्प व्यक्तिगत है, मैं इसमें बाधा क्यों डालूं? जो चाहो वो पहनो, जो चाहो वो खाओ। मैं धोती पहनता हूँ, तुम पैंट शर्ट पहनते हो, इसमें क्या गलत है? वोट के लिए राजनीति नहीं करनी चाहिए। कर्नाटक के सीएम बोले, पीएम मोदी का सबका साथ सबका विकास फर्जी है। बीजेपी लोगों और समाज को कपड़े, पहनावे और जाति के आधार पर बांट रही है। फरवरी 2022 में उडुपी के एक सरकारी कॉलेज ने क्लासेस में हिजाब पहनने पर बैन लगा दिया था। बाद में तत्कालीन बसवराज बोम्मई सरकार ने कैंपस के अंदर हिजाब बैन करने का आदेश जारी किया था। इसमें कहा गया था कि कोई भी कपड़ा जो समानता, अखंडता और सार्वजनिक कानून व्यवस्था को परेशान करेगा, उसे पहनने की अनुमति नहीं दी जाएगी। इस आदेश को लेकर जमकर बवाल हुआ था। बीजेपी सरकार के इस आदेश के कारण राज्य में कई जगह विरोध था। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने 13 अक्टूबर को खंडित फैसला सुनाया। इसके बाद इसे सीजेआई से बड़ी बेंच के पास भेजने की अपील की गई थी। फिलहाल केस सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।